Hello friends, तो आज हम बात करने वाले हैं फिल्म uri के ट्रेलर के बारे में, जिसे अब फाइनली कर दिया गया है रिलीज। वेल तो क्या है वो, चलिए देखते हैं। सो फ्रेंड्स, ये बात तो सभी को पता है कि बॉलीवुड में देशभक्ति काफी सालों बाद जागती है और अगर बात करें इस साल की तो इस साल हमने देशभक्ति पर बनी फिल्में अब तक देखी है तीन, जिनमें से एक थी अय्यार, दूसरी पलटन और तीसरी परमाणु, जिनमें से सिर्फ और सिर्फ परमाणु फिल्म ही बॉक्स ऑफिस पर एक अच्छी हिट थी। हाँ, लेकिन इस फिल्म को जितनी सक्सेस मिलनी चाहिए थी इस फिल्म ने उतनी सक्सेस नहीं हासिल की थी। इससे हमें ये पता चलता है कि हमारे इंडिया में लोगों को देशभक्ति से कोई भी लेना देना नहीं है। उसके बाद आई फिल्म अय्यार, जिस फिल्म को डायरेक्ट किया था नीरज पांडे ने, और सच में उन्होंने इस फिल्म में क्या दिखाने की कोशिश की थी ये बात तो सिर्फ उन्हें ही पता होगी, क्योंकि ये फिल्म एक टोटल टाइम बेस्ड फिल्म थी। उसके बाद आई थी जे पी दत्ता की फिल्म पलटन, जिसे जे पी दत्ता ने कई सालों के बाद डायरेक्ट किया था, लेकिन उनका डायरेक्शन अभी भी बॉर्डर फिल्म पर ही अटका हुआ है, इसलिए उन्होंने पलटन में कुछ और दिखाने के बजाय वही बॉर्डर फिल्म बना दी। यानी इस फिल्म में भी हमें देखने के लिए कुछ खास नहीं था। लेकिन अब आई है फिल्म uri, जिसके ट्रेलर को देखकर हमें ऐसा लगता है कि जी हाँ, हमें देशभक्ति पर ऐसी ही फिल्में चाहिए, क्योंकि फिल्में अगर कुछ अलग होगी तभी लोग फिल्में जाकर देखना पसंद करेंगे, वरना आप देशभक्ति के नाम पर कितनी भी फिल्में बना दो, लोग उन फिल्मों को देखने के लिए थिएटर में बिल्कुल भी नहीं जाने वाले। और शायद मेरा मानना यह है कि, कि अक्षय कुमार और सलमान खान ने भी कुछ अलग और हटकर फिल्में बनाकर ये बता दिया था कि लोग सच में बॉलीवुड में कुछ अलग देखना चाहते हैं फिल्मों को लेकर। लेकिन बात जब देशभक्ति पर आती है तो बॉलीवुड यहाँ पर काफी पीछे हट जाता है, जिसे देखकर शायद ऐसा लगता है कि बॉलीवुड को इंटरेस्ट नहीं है देशभक्ति पर फिल्में बनाना। लेकिन हाँ, जब बात लव स्टोरी की आती है तो लव स्टोरी को लेकर काफी अलग अलग एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं बॉलीवुड में, और जिसके बाद ये स्टेटमेंट रिलीज की जाती है कि लोग लव स्टोरी में कुछ हटकर देखना चाहते हैं, इसलिए इस एक्सपेरिमेंट को किया गया था। और फिर अगर रियलिटी में फिल्में बनती है तो उन सभी फिल्मों में मसाला ऐड कर दिया जाता है, जैसे कि आइटम नंबर और छोटी सी लव स्टोरी। इसका अच्छा खासा एग्जाम्पल है संजू फिल्म। लेकिन फिलहाल तो uri फिल्म के ट्रेलर को देखकर कुछ अलग लगता है हमें, और फिल्म काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगती है कि उस टाइम पर सर्जिकल स्ट्राइक के दौरान क्या हुआ था। हालांकि कुछ फुटेज भी रिलीज की गई थी मीडिया की तरफ से, लेकिन डिटेल क्लियर तरीके से नहीं थी, और मीडिया वालों ने सर्जिकल स्ट्राइक को काफी बड़ा चढ़ाकर दिखाया था न्यूज पर, कुछ ऐसे बताकर जैसे कि सभी मीडिया उस टाइम पर उस ऑपरेशन को कवर कर रहा था। तो अब देखते हैं जब ये फिल्म रिलीज होगी तो हमें इस फिल्म में क्या अलग देखने मिलेगा, और क्या सच में इस फिल्म को पूरी ईमानदारी से बनाया गया है या नहीं, या इस फिल्म में भी कोई मसाले ऐड कर दिए गए हैं जैसे कि सॉन्ग्स जिनकी जरूरत ऐसी फिल्मों को नहीं है, और लव का एक छोटा सा ट्रायंगल। ये सारी चीजें अगर फिल्मों में ना हो तो ही ज्यादा अच्छा है, भले से ही फिल्म काफी छोटी क्यों ना बने। ये जरूरी नहीं है कि हमें ढाई घंटे की ही फिल्म देखना है थिएटर में बैठकर। फिल्म अगर डेढ़ घंटे की भी होगी तो भी लोग फिल्म काफी हंसते हंसते देखेंगे, अगर फिल्म में काफी ज्यादा ग्रिपिंग होगी और फिल्म की स्टोरी काफी ज्यादा अच्छी होगी तो। और अगर उसका एग्जाम्पल चाहिए तो वो एग्जाम्पल है परमाणु फिल्म। वेल तो फिलहाल ट्रेलर को देखकर काफी कम डिटेल मिली है हमें इस फिल्म से रिलेटेड कि असल में इस फिल्म में एक्चुअल में क्या दिखाया जाएगा, इसलिए बिना फिल्म को देखे ट्रेलर को देखकर फिल्म की तारीफ नहीं की जा सकती।
क्योंकि ट्रेलर ऑब्वियसली काफी ज्यादा अच्छा बनाया गया है। लेकिन जब तक हम फिल्म नहीं देख लेंगे तब तक हम फिल्म को लेकर कुछ भी नहीं कह सकते कि ये फिल्म कैसी बनी है और किस अलग लेवल पर इस फिल्म को बनाया गया है लोगों को देखने के लिए। लेकिन मैं अब भी कहूंगा कि ऐसी फिल्मों को काफी ज्यादा सपोर्ट मिलना चाहिए, क्योंकि इससे हमारे बॉलीवुड में अलग अलग एक्सपेरिमेंट लोग करते रहेंगे, जिस वजह से बॉलीवुड को ये भी पता चल जाएगा कि बॉलीवुड में अब लोग कैसी फिल्में देखना पसंद करते हैं, ना कि सिर्फ और सिर्फ बॉलीवुड पर टैग लगा दिया गया है कि लव स्टोरी ही हमारे इंडिया में काफी ज्यादा देखी जाती है तो लव स्टोरी पर ही फिल्में बनानी चाहिए। अब इससे हटकर भी फिल्में बनेगी तो लोग डेफिनेटली फिल्मों को देखकर एंजॉय जरूर करेंगे, बस कंटेंट हॉलीवुड से कॉपी ना हो। और एक बात अच्छी ये लगी कि Vicky Kaushal का रोल काफी पावरफुल लग रहा है और वो हर बार की तरह इस फिल्म के ट्रेलर में भी हमें उनका रोल काफी ज्यादा प्रॉमिसिंग लग रहा है। और बाकी कास्टिंग की बात की जाए जैसे कि Paresh Rawal, Yami Gautam, मोहित रैना और कृति कुलारी, इन सभी के रोल की ज्यादा डिटेल हमें फिल्म देखने के बाद ही पता चलेगी, क्योंकि ट्रेलर में ज्यादा फोकस सिर्फ और सिर्फ Vicky Kaushal के कैरेक्टर पर ही किया गया है। वेल तो अब बाकी की डिटेल अगर आपको जाननी है तो मैंने इसके पहले भी इस फिल्म के टीजर को लेकर काफी कुछ कहा था, आप जाकर इसके टीजर वाली वीडियो देख लीजिए जो मेरे चैनल पर अवेलेबल है, उससे आपको पता चल जाएगा कि असल में फिल्म में कौन सी डिटेल दी गई है। तो अब बस इस वीडियो में इतना ही। आपकी क्या राय है इस फिल्म के ट्रेलर को लेकर, उस बारे में मुझे कमेंट कर जरूर बताइएगा कि आप इस फिल्म के ट्रेलर को देखने के बाद कितने ज्यादा एक्साइटेड है इस फिल्म को देखने के लिए। तो अब जाते जाते मेरे इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe भी कर लीजिए और लगे तो उस बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि मैं इस चैनल पर जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो अब मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, टिल then bye.